राहुल जी, सुना है भारतीय सेना को कोई कमजोर कर रहा है, कौन है जरा बताइए ना।
agniveer योजना जो है ये हिंदुस्तान की सेना को कमजोर करने की योजना है।
प्रियंका जी, आपके भैया सेना के बारे में, agniveer योजना के बारे में ऐसा कहते हैं, आप भी कुछ कहेंगी क्या?
केंद्र में जब हमारी सरकार बनेगी तब ये agniveer की स्कीम हम वापस ले देंगे, इसको रद्द करवाएँगे।
Kejriwal जी, अब तो आपका गांधी परिवार से बैर भी खत्म हो गया, तो जो ये गांधी परिवार कह रहा है, क्या आप भी agniveer के बारे में ऐसा ही कहेंगे?
इससे सेना की लड़ने की कैपेसिटी और सेना की तैयारी पे थोड़ा असर पड़ेगा।
मान साहब, सुन रहे हैं ना क्या कह रहे हैं Kejriwal जी, अब आप भी कही डालिए, क्या कहेंगे?
मैं तो यही अपील करूंगा, ये जो कानून उन्होंने Agnipath बनाया है इसको वापस लें।
अखिलेश भैया के पास चले क्या? उनसे भी तो एक्सपर्ट ओपिनियन लेना पड़ेगा, तो आप भी बताइए ना क्या कहेंगे?
ये agniveer वाली व्यवस्था हमारे देश की सीमा की रक्षा नहीं कर सकती।
वैसे अखिलेश भैया के बाद अब तेजस्वी भैया के पास चलते हैं, इनकी भी विशेषज्ञता का लाभ लेना जरूरी है, तो आप भी बताइए ना, अब तो आप सरकार में आ गए तो agniveer योजना पर क्या कहेंगे?
सरकार अब कह रही है कि कुछ हजार की बहाली करेंगे, वो भी चार साल के ठेके पर। क्या यह युवा के साथ विश्वासघात नहीं है?
वैसे सेना की बात तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन सही मायने में Tejaswiyadav ने अपनी ही पार्टी के अंदर एक ऐसी सेना खड़ी कर ली है जो जानते हैं सेना को हिजड़ों की फौज बताने से गुरेज नहीं करते। और ये कौन है आप देख लीजिए, ये हैं आरजेडी के विधायक और नीतीश के मंत्री, सरकार में उनके मंत्री हैं सुरेंद्र यादव। इनका ज्ञान भी सुन लीजिए।
ठीक आज से साढ़े आठ साल के बाद देश का नाम आवेगा हिजड़ों के फौज में, हिजड़ों का फौज।
अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, बंगाल, ममता दीदी से पूछ लेते हैं। तो दीदी आप भी कुछ कहिए ना।
देश में आग जला है Agnipath के लिए, इसी के लिए ये लोग चालाकी करके आर्मी को सामने में रख दिया।
वैसे ओवैसी साहब क्यों पीछे रहे, बहती गंगा में हाथ धोना एक मुहावरा सुना है ना, इनका हो सकता है मुहावरे पर भरोसा नहीं हो, लेकिन ये जरूर इसको अमली जामा पहनाते हैं, हर चीज पर बोलते हैं। जरा बोलिए ना ओवैसी साहब।
देश के प्रधानमंत्री को ये Agnipath की agniveer की पॉलिसी को वापस लेना पड़ेगा।
और ये भी याद रखिए कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हों या फिर उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती हों, सबने Agnipath योजना पर देश को भ्रमित करने का काम किया।
इस देश में जितनी भी राजनीतिक पार्टियाँ हैं जो सिर्फ और सिर्फ मोदी विरोध का काम करती हैं, उन सब ने agniveer को लेकर के ऐसा भ्रम पैदा कर दिया कि देश को झुलसाने का एक बड़ा प्रयास सामने आया। और हम सब ने देखा दोस्तों कि किस प्रकार से देश को झुलसाने का काम किया गया। लेकिन जानते हैं, इससे जुड़ी जब एक बड़ी खबर आई तो वो बाकी खबरों के बीच दब गई। कुछ दिन गुजर चुके हैं, लेकिन उस खबर को आज जानना जरूरी है। उस खबर पे मैं चाहता था कि बातचीत करूँ और इसीलिए आज इस खबर को आपके सामने रख रहा हूँ, जिससे आपको पता चले कि कैसे agniveer योजना को लेकर देश को जलाने का प्रयास किया गया था। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। आज देश में कोई अराजकता फैलाने वाली खबर आ जाए तो क्या होता है, सारा मेन स्ट्रीम मीडिया उसके पीछे पड़ जाता है, अलग-अलग एंगल से खबरों को दिखाया जाता है। लेकिन उसी से जुड़ी अगर कोई अच्छी खबर आ जाती है तो उसे डाउन प्ले कर दिया जाता है, बाकी खबरों के बीच ऐसे दिखाया जाता है मानो उसका कोई महत्व ही नहीं हो। और agniveer को लेकर यह बात पूरी तरह से सच साबित होती है। आज इस खबर को इसीलिए मैं आपके सामने रख रहा हूँ क्योंकि याद रखिए, agniveer को लेकर देश भर में किस प्रकार से माहौल खराब करने की कोशिश की गई थी, वैसे ही था जैसे सीएए, एनआरसी और किसान आंदोलन में था, उस किस तरीके से झुलसाने का काम किया गया था, उस पर एक बहुत बड़ा फैसला हाई कोर्ट में आया है। और आप एक एक करके रिपोर्ट देखिए। दिल्ली हाई कोर्ट में इस बात पर सुनवाई हो रही थी कि agniveer योजना इस देश के युवाओं के खिलाफ है, सेना के खिलाफ है, इसलिए इसको रद्द कर दिया जाए इस योजना को। लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट ने अपने निर्णय में साफ कहा कि ये योजना राष्ट्रहित में है और न्यायालय ने सभी याचिकाओं को रद्द कर दिया और ये कहा कि आपके पास ऐसा कोई तर्क नहीं है जिसके आधार पर कोर्ट इसमें कोई हस्तक्षेप करे। और जानते हैं खास बात क्या है कि जब ये योजना लाई गई, सारे पार्टियों ने विरोध किया, तो हर हाईकोर्ट में, लगभग बहुत सारे हाईकोर्ट में इस पर याचिका डाली गई, सुनवाई हो रही थी। कहीं कोई एक चीज आ जाता ना तो आप समझिए मोदी सरकार को बदनाम कर दिया जाता। लेकिन उसके बाद जब अलग-अलग हाईकोर्ट में सुनवाई हो रही थी तो supremecourt ने उन सभी याचिकाओं को दिल्ली हाईकोर्ट ट्रांसफर करने के लिए कहा और कहा कि यहीं पर सुनवाई होनी चाहिए। और दिल्ली हाईकोर्ट ने विस्तार से सुनवाई की और उसके बाद ये कहा कि ऐसी कोई वजह नहीं मिली जिससे इस योजना को रद्द किया जाए, बल्कि ये कहा कि योजना को देश हित में बताया, साथ ही सशस्त्र बलों को बेहतर सुसज्जित करने के लिए तैयार किया गया है इस योजना के तहत। अब जरा सोचिए, अब थोड़ा आपको बैकग्राउंड में लेकर चलना जरूरी है कि इस योजना के लागू होने पर RahulGandhi ने योजना के खिलाफ जो तर्क देकर देश में आग लगाई थी, वो आज सुनना बहुत जरूरी है। एक छोटा हिस्सा आपको सुना रहा हूं, सुनिए।
चाइना का सैनिक जो है वो चार साल का agniveer नहीं है, उसकी ट्रेनिंग 10, 15, 20 साल की है और हमारे जवान को आप चार साल की, छह महीने की ट्रेनिंग दे रहे हो। कैसी देशभक्ति है ये?
देख रहे हैं ना RahulGandhi क्या कह रहे हैं। अब जरा सोचिए, दुनिया के किसी भी देश में क्या 10, 15, 20 साल की ट्रेनिंग होती है? ट्रेनिंग ही आप देते रहेंगे तब तक तो जीवन ही कहां चला जाए। और वो सेना जिसको युद्ध में जाकर लड़ना हो, मोर्चे में कठिन परिस्थितियों में सुरक्षा करनी हो, आप सोचिए किस लेवल का झूठ बोला जा रहा था कि 10, 15, 20 साल की ट्रेनिंग होती, और चीन से तुलना कर रहे हैं। आपको पता नहीं कि भारत में कैसी व्यवस्था है। चीन में तो जब-, जबरदस्ती सबको सेना में लगाया जा सकता है, वो तो कम्युनिस्ट शासन है, वहां लोकतंत्र कहां है। लेकिन चीन से तुलना की जा रही थी। और ये तो हम सब जानते हैं ना कि RahulGandhi के लिए कोई पहला मामला नहीं था जिसमें तार्किक आलोचना की जगह झूठ बोला जा रहा था, आग लगाने की कोशिश हो रही थी। ऐसा ही वो राफेल में असहिष्णुता जैसे मुद्दों पर भी करते रहे हैं और उनके ही तर्क को विपक्ष के सभी नेताओं ने मान लिया। मैं आपको arvindkejriwal का बयान सुनाता हूं, उन्होंने भी यही तर्क दिया था, सुन लीजिए।
इससे सेना की लड़ने की कैपेसिटी और सेना की तैयारी पे थोड़ा असर पड़ेगा।
और Kejriwal ने ही नहीं, AkhileshYadav ने देश को कैसे बरगलाया था यह भी आप सुनिए।
ये agniveer वाली व्यवस्था हमारे देश की सीमा की रक्षा नहीं कर सकती।
और बिहार के Tejaswiyadav ने तो बकायदा इसे वापस करने की मांग उठा दी थी।
मांग ये है केंद्र सरकार से कि इसको जो है वापस लिया जाए।
विपक्ष ने agniveer योजना के बहाने एक खतरनाक साजिश चली। न केवल विरोध किया बल्कि इस योजना के बहाने हिंदू मुसलमान में बांटने का एक घिनौना खेल भी खेला। मैं आपको RahulGandhi का ये बयान सुनाता हूं, आप सुनिए और सोचिए।
agniveer योजना है ये आर्मी के अंदर से नहीं आई, ये आरएसएस से आई है, होम मिनिस्ट्री से आई है।
देख रहे हैं ना, और RahulGandhi ने इतना ही नहीं किया बल्कि चीन से इसकी तुलना की और ये बताया कि कैसे भारतीय सेना चीन की सेना के मुकाबले कमजोर किया जा रहा है। आप सिर्फ ये तर्क और चीजों को समझने की कोशिश कीजिए कि कैसे भारतीय सेना के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश की गई। आप देख लीजिए, चीन का सैनिक 4 साल का agniveer नहीं, ये कैसी देशभक्ति।
और RahulGandhi सिर्फ कुतर्क नहीं दे रहे थे, झूठ ही नहीं बोल रहे थे, बल्कि ये भी झूठ बोल रहे थे कि भारतीय सेना के जो पूर्व सैनिक हैं उससे बातचीत के आधार पर बता रहे हैं, लेकिन कभी ये खुलासा नहीं किया कि वो पूर्व सैनिक कौन है जिनके आधार पर यह बयान दिया जा रहा है। और आप याद रखिए दोस्तों कि पिछले साल जून में जब इस योजना को लागू की गई, उस समय पूरा विपक्ष और लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम इसी फिराक में था कि इस देश के युवाओं के मन में आग लगा दी जाए, उनका गुस्सा जो है भड़का दिया जाए। और इस इकोसिस्टम ने युवाओं को जमकर भड़काया, कोई कोर कसर बाकी नहीं रखी गई और झूठे बयानों के जरिए इतना फैलाया गया कि बिहार के कुछ युवा भड़क उठे। और इस बीच जो योजना से जुड़ी हुई चीजें, गलत चीजें, उसको अफवाह बनाकर व्हाट्सएप ग्रुप में फैलाया गया, ये आप रिपोर्ट में देख सकते हैं। फिर ये विरोध बिहार से होते हुए यूपी, असम तक पहुंच गया। जो भाजपा शासित राज्य है ना, वहां भी पहुंचाने की कोशिश की गई और विपक्ष जो आग लगाना चाहता था उसमें वो कामयाब हो गया। इन राज्यों में दर्जनों ट्रेनों को जला दिया गया, गाड़ियों को जलाया गया। ऐसी ऐसी तस्वीरें आई कि एकदम आदमी दहल उठे। मतलब सरकार को डराने की ये कोशिश थी। विपक्ष ने जो खेल शुरू किया उसका मकसद एक ही था कि प्रधानमंत्री मोदी को इस मुद्दे पर झुका दिया जाए, जो देश की सेना मांग कर रही है वो पूरी ना हो पाए, क्योंकि ये जानते हैं कि मोदी को हराने का अब कोई लोकतांत्रिक तरीका बचा नहीं है। बस आप देश को बदनाम कर दो, सेना का मोराल डाउन कर दो, तो हो सकता है मोदी भी हार जाए। यही कोशिश है दोस्तों, और इसीलिए ये मकसद था कि मोदी ने इस योजना को जो लागू की है उसको किसी तरीके से वापस ले लिया जाए। और सड़कों पर आगजनी के साथ-साथ एक कोशिश और हुई कि जो अपने-अपने राज्यों के मुख्यमंत्री हैं ना, उनसे बयान दिया दिलाए जाने लगे, विधानसभा में प्रस्ताव लाया जाने लगा। और आप देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री nitishkumar ने इसे वापस करने की मांग कर डाली, तो वहीं राजस्थान की कांग्रेस सरकार ने विधानसभा के अंदर इस योजना के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया और ये मांग की कि इसे वापस लिया जाए। यही काम कांग्रेस की एक और राज्य सरकार ने किया, छत्तीसगढ़ में सरकार है उसने भी यही काम किया। और आप आगे बढ़िए, क्योंकि आजकल तो चाहे AamAadmiparty हो, कांग्रेस हो, ये तो एक ही थाली के चट्टे बट्टे बन गए ना, क्योंकि भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। लेकिन इस मामले में भी Kejriwal की पंजाब में बनी सरकार ने पंजाब विधानसभा में इस योजना के खिलाफ प्रस्ताव पारित करके इसे वापस करने की मांग कर दी। दिल्ली में Kejriwal एक तरफ केंद्र सरकार की इस केंद्र सरकार की इस योजना के लिए कोस रहे थे, लेकिन जैसे ही अब मजा देखिए, मैं आपको यू टर्न एक दिखाता हूं। Kejriwal का तो कई दिखा चुका हूं, इसमें भी देखिए कि प्रधानमंत्री मोदी की सरकार ने जब तमाम विरोधों के बावजूद इस योजना को लागू किया तो युवाओं ने भरपूर समर्थन दिया। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के खुलते ही रिकॉर्ड संख्या में युवाओं ने भर्ती के लिए आवेदन किया। आप देख लीजिए, सात लाख आवेदन इंडियन एयरफोर्स में। आप मतलब लाखों की संख्या में लोग इसमें शामिल हुए, जबकि विपक्ष क्या कह रहा था आपको तो बता बताया मैंने, विपक्ष यही कह रहा था कि कोई भी युवा इस योजना में शामिल नहीं होगा। अब जब Agnipath योजना के प्रति युवाओं का प्रेम दिखा, जोश के साथ लोग आगे बढ़ गए, तो Kejriwal ने यू टर्न ले लिया। और आप रिपोर्ट देखिए, Kejriwal अपने बयान से पलट गए और इस योजना के समर्थन में खड़े हो गए। तो ये है दरअसल ये स्थिति मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं कि कैसे खेल किया जा रहा था। उधर कांग्रेस और उसके सबसे समझदार नेता RahulGandhi, ये रिपोर्ट भी आपको देखना जरूरी है, जो लगातार झूठ बोलते हैं। राफेल, अनिल अंबानी, अडानी, जीएसटी, चीन, सर्जिकल स्ट्राइक, कितने सारे मामले हैं। agniveer योजना पर लगातार झूठ बोलते रहे। वो फिर से जब लोकसभा में भाषण दिया तो वहां पर अडानी का भी मुद्दा उठाया और agniveer मुद्दे को भी उठाया। लेकिन आज, आज की स्थिति यह है कि कोर्ट ने गहन सुनवाई के बाद इस योजना को सही माना, सेना के लिए उपयुक्त माना और यह भी बताया कि ऐसी कोई वजह नहीं जिसकी वजह से इस योजना को रद्द किया जाए। साथियों, देश की दशा और दिशा को सुधारने के लिए जिस संकल्प, विजन, त्याग, परिश्रम के साथ-साथ सकारात्मक सोच की जरूरत होती है, ऐसा इस समय इस देश के विपक्ष में किसी भी दल में नजर नहीं आता है, किसी भी नेता में नजर नहीं आता है। उनका एकमात्र मकसद यह है कि किसी तरीके से प्रधानमंत्री मोदी का विरोध किया जाए, मोदी की योजनाओं को डिरेल किया जाए। वो ये मानकर बैठे हुए हैं कि लोकतांत्रिक तरीके से मोदी को हराया नहीं जा सकता, मोदी की तरह वो परिश्रम कर नहीं सकते, मोदी की तरह ना तो उनके पास विजन है और ना ही मिशन है, और इसीलिए वो हर योजना का कुतर्कों के साथ झूठ बोलकर विरोध करते हैं। लेकिन आप हकीकत देखिए, समय गुजरने के साथ जब ये योजनाएं, ये चीजें कसौटियों पर कसी जाती हैं तो प्रधानमंत्री मोदी बिल्कुल साफ सुथरी छवि के साथ निखरते हैं और ये सारे के सारे विपक्ष के नेता दागदार दिखाई देने लगते हैं। और ये बात इस देश की जनता भली भांति समझ रही है और यही 2024 की सबसे बड़ी चुनौती है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।